नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले टेक न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल इंडियन टेक जुगाड़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Indian Jugad Tech में। फ्रेंड्स, जहां पर आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप Xiaomi का फोन यूज कर रहे हैं और आपने 4G के लिए रिचार्ज करा है, यानी कि आप कोई भी ऑपरेटर वहां पर यूज कर रहे हैं, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, आपने वहां पर 4G recharge कराया और, और आपके एरिया में जो 4G network के सिग्नल है वो आपको थोड़ा कम मिल रहा है, तो, तो ऐसे में क्या होता है, आपका जो मोबाइल रहता है वो 2G network या 3G network पर लैच हो जाता है, तो आप 4G signal नहीं पा पाते हैं और आपने रिचार्ज जो कराया होता है वो 4G के लिए कराया होता है, फिर भी आप 3G या 2G use करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपकी जो ये प्रॉब्लम है ये सोल्व करने वाला हूँ कि Xiaomi के फोन्स में आप कैसे ओनली 4G network select कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, किसी भी Xiaomi phones की सेटिंग आपको इस प्रकार से दिखाई देगी। सबसे पहले आपको SIM cards and mobile network दिखाई देगा। तो अगर मैं यहाँ से SIM cards and mobile network select करता हूँ तो आपके पास जो आपके सिम्स है दोनों वो दिखाई दे जाएंगे। तो मैंने यहाँ से सबसे पहले jio 4G select किया। तो अगर आप नीचे आएंगे तो आपको प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप दिखाई देगा। तो आप प्रेफर नेटवर्क टाइप में सिर्फ प्रेफर कर सकते हैं, प्रेफर LTE, prefer 3G और या 2G only. तो आप 2G only तो सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप LTE only select नहीं कर सकते हैं, ना ही आप 3G only select कर सकते हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है और सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे अगर आप आएंगे तो वहां पर आपको अबाउट फोन दिखाई देगा। अबाउट फोन पर आपको क्लिक करना है। अबाउट फोन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर इंटरनल मेमोरी दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर यह है इंटरनल मेमोरी। तो इस इंटरनल मेमोरी पर आपको रेगुलर 5 टाइम्स क्लिक करना है। तो जैसे ही आप 5 टाइम्स क्लिक कर देंगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा, जो कि टेस्टिंग ऑप्शन आप देख रहे हैं, ऊपर टेस्टिंग लिखा हुआ है। तो आपको जो भी आपको सेलेक्ट करना है सिम 1 में या सिम 2 में, तो उस पर आप क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ से देखिए फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 में जाता हूँ, तो फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 में आपको जो सिम 1 है उसका इन्फॉर्मेशन दिखाई देगा। तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपके पास T D, S C D M A, G S M, W C D M and L T E यहाँ पर सेलेक्ट है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप L T E only select कर सकते हैं। देखिए ये यहाँ पर रहा एल टी ई ओनली, तो यहाँ से आप L T E only select कर सकते हैं और जो आपका सिर्फ 4G network है वो ही आपके मोबाइल में आएगा। तो उसके बाद यहाँ से आप बैक आ जाएंगे तो आपके मोबाइल में जो एल टी ई ओनली है वही सेलेक्ट रहेगा, यानी कि आपका 4G ही सेलेक्ट रहेगा और आप अपने मोबाइल में सिर्फ 4G data ही यूज़ कर पाएंगे। देखिए यहाँ से 4G data आपका जो सिग्नल है वो सिर्फ 4G का ही सिग्नल आपको मिलेगा।
सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।